हेलो दोस्तों, ये class seven math chapter number first पूर्णांकों की समझ और ये लेक्चर नंबर नाइन है और आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कई संक्रियाओं युक्त व्यंजकों का सरलीकरण। अब सरलीकरण का मतलब हुआ उसको पूरी तरह से सरल करना या फिर इसे आप कह सकते हैं बोर्ड मास, अर्थात बोर्ड मास जो है उसके बारे में भी इसमें हम जानने वाले हैं। कह रहा है सबसे पहले का को हल करते हैं, यानी को आकर का अगर लिखा रहेगा कहीं पे तो पहले हम उसका काम करेंगे। उसके बाद कह रहा है तत्पश्चात भाग फिर गुना की क्रिया करते हैं, तब प्लस तथा माइनस की क्रिया करते हैं। इसका मतलब हम समझते हैं, पहले का का, तब भाग, तब गुना, तब जोड़, तब घटा, इनका इनका हम काम करेंगे। अब यहाँ पे है कोष्ठकों का प्रयोग, यूज ऑफ ब्रैकेट्स। कह रहा है पहला होता है रेखा कोष्ठक। अब रेखा कोष्ठक किसे कहेंगे, इसको आप कहिएगा लाइन braket. इसे सरल रेखा द्वारा व्यंजक के ऊपर लगाते हैं जिसका हल पहले करना है, यानी रेखा कोष्ठक जो है इसका हल हमें पहले करना है और ये किसी भी व्यंजक के ऊपर लगाया जाता है। जैसे तीन प्लस चार है, इसके ऊपर लगा दिए तो सबसे पहले हमें इसका काम करना पड़ेगा, तभी जाके छोटी braket बड़ी braket जो हो उसका काम करेंगे। जैसे तीन प्लस चार माइनस दो है तो सबसे पहले इसका काम किए तीन प्लस चार तो चार तीन सात, माइनस दो है तो माइनस दो, सात में से दो घटाए तो पाँच, ये हो गया आंसर। अब हम आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे है छोटा कोष्टक। आगे का जो है वो है छोटा कोष्टक। अब छोटा कोष्टक क्या होता है उनके बारे में समझ लेते हैं। छोटा कोष्टक में हो जाएगा स्मॉल braket, इसको हम कहेंगे छोटा कोष्टक को इंग्लिश में स्मॉल braket. और कह रहा है यहाँ पे इसका चिन्ह इस तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, इस तरह से इसी को हम कहेंगे छोटी braket. जैसे दो प्लस तीन गुना चार माइनस दो है, तो अब इसे हम सॉल्व कैसे करेंगे उनके बारे में समझते हैं। जैसे है वैसे उतार दिए, दो प्लस तीन उतार दिए। पहले इन braket का काम करेंगे, छोटी braket का। चार में से दो घटाए दो, आप क्या करना है दो को रहने दिए, प्लस है तो प्लस, अब इसको इसको गुना कर दिए तो ये हो गया छः, इसको जोड़ दिए तो हो गया आठ। अब आगे है मंझला कोष्टक, या फिर इसे मंझोली braket भी कह सकते हैं, इसे हम कह रहे हैं मंझोला कोष्टक। यहाँ देखिए मंझोला कोष्टक जो है इसका चिन्ह इस तरह से होता है, सांप की तरह। मंझोला कोष्टक का चिन्ह इस तरह से सांप जगते बना देता है, इसी को हम कहते हैं मंझोला कोष्टक। अब ये एक है बड़ा कोष्टक। बड़ा कोष्टक कैसा होगा, बड़ा ही होगा, यानी इसको आप इंग्लिश में कहिएगा बिग braket, और इसका चिन्ह होता है इस तरह से, इसका चिन्ह इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम किसका काम करते हैं, पहले रेखा कोष्टक का, तब जाके छोटी braket का, तब जाके मंझोली braket का, तब जाके बड़ी braket का। और अगर गुनार की बात की जाए तो पहले करते हैं का का, तब जा करते हैं भाग का, उसके बाद यहाँ पे गुना, तब जोड़, तब घटा। अब इसे आप पढ़िएगा कैसे उनके बारे में भी हम समझ लेते हैं। पहले करी का, तब करी भागा, सकल गुना, तब जोड़, तब घटावा। वहाँ पे जो हम बोलते हैं ना सकल गुना, तो यही है जो सकल गुना है जो आप देख रहे हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट से सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।